नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गजाला प्रवीण। The Kashmir files सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। जो भी फिल्म देख रहा है फिल्म को काफी पसंद कर रहा है। फिल्म the Kashmir files को विवेक अग्निहोत्री ने निर्देशित किया है। विवेक की पत्नी और निर्माता पल्लवी जोशी ने भी इस फिल्म को बनाने में अहम भूमिका निभाई है। कई लोगों ने इस फिल्म को कटघरे में खड़ा किया है। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान अग्निहोत्री और उनकी पत्नी ने फिल्म की शूटिंग के दौरान आने वाली मुश्किलों पर खुलकर बात की। विवेक ने बताया कि कश्मीरी पंडित समुदाय के सुरेंद्र कोल उन्हें अमेरिका के ह्यूस्टन में मिले थे। उन्होंने कहा था कि क्या उनके समुदाय का दर्द कभी ईमानदारी के साथ लोगों तक पहुंच पाएगा। इसके बाद उन्होंने फिल्म बनाने की ठान ली। पल्लवी के मुताबिक ये फिल्म मुश्किलों से भरी हुई थी। उनको शूट के दौरान कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा, क्योंकि ये कम बजट वाली फिल्म थी। साथ ही इसका प्रमोशन भी कम हो पाया। हालांकि सिनेमाघरों में दर्शकों की अच्छी खासी भीड़ इकट्ठा हो रही है। पल्लवी के मुताबिक कश्मीर में फिल्म की शूटिंग के आखिरी दिन उनके पति विवेक अग्निहोत्री के खिलाफ एक फतवा जारी किया गया था। विवेक अग्निहोत्री ने भी बताया कि उन्हें the Kashmir files बनाने की वजह से बहुत सारी धमकियां मिली थी। फिल्म तकरीबन 4 साल की मेहनत का नतीजा है। बीच में 2 साल कोरोना काल में शूटिंग नहीं हो सकी थी। कश्मीर घाटी में 1990 में कश्मीरी पंडितों पर खूब हिंसा हुई थी, जिस वजह से उनको घाटी छोड़ना पड़ा। ये फिल्म उस दौरान की घटनाओं पर आधारित है। शुरुआत में महज 700 स्क्रीन्स पर फिल्म को रिलीज किया गया था, लेकिन दर्शकों की डिमांड के बाद अब देश भर में 2000 स्क्रीन्स पर फिल्म को दिखाया जा रहा है। हर तरफ अनुपम खेर और पल्लवी जोशी की चर्चा हो रही है। फिल्म ने रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस को हिलाकर रख दिया है। ये फिल्म पिछले 32 साल से कश्मीरी पंडितों के दिलों में दफन दर्दनाक दास्तां है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।